दिली के जियम अर्विन के जिवाल भी आखिरकार शुराब नीती घोटाले केस में तिहाड जिल पहुंची गए मुखे मंत्री को बैरक नंबर दो में अकेला रखा गया है इसके लावा इस घोटाले में दिली सरकार के दो और मंत्रियों की मुश्किले बढ़ने वाली है कौन है वो दोनों लोग और जिल में कैसी कटी के जिवाल की पहली रात इस रिपोर्ट में देखिए लोगसभद चुनाब से ठीक पहले आमाद्मी पार्टी को बड़ा जटका लगा है क्योंकि दिली के मुख्य मंत्री और आप संयोजग अरविंद के जिवाल अब तेहार जिल में वक्त बिताएंगे और चुनाब पिरचार नहीं कर पाएंगे मनीश सुसूदिया और संजे सिंग के बाद अरविंद केज़िवाल आमाद्मी पार्टी से तीसरे व्यक्ती हैं जिनको दिली शराब नीती घोटाले में जेल भेजा गया है दिली के रावजवानी कोट ने केज़िवाल को 15 अपरेल तक के लिए न्याएक हिरासत में भेजा है जहां उन्हें तेहार की दो नंबर जेल में रखा गया और यहीं से वो दिली की सरकार चलाएंगे केज़िवाल की बैरक में CCTV लगाया गया है ताकि 24 घंटे उन पर निगरानी रखी जा सके इतना ही नहीं बैरक की बाहर चार सुरक्षा कर्मी हर वक्त तैनात रहेंगे केज़िवाल ने जेल परशासन को 6 लोगों की सूची दी है जो कानून के तहत उनसे मुलाकात कर सकते हैं इस लिस्ट में उनकी पतनी सुनिता केज़िवाल, बेटा पुलकित, बेटी हर्शिता, निजी सचिप, विभव कुमार, आप महा सचिप संधी पाठक और एक दोस्त का नाम शामिल है इसके अलावा अरविंद केज़िवाल ने जेल में अपने लिए कुछ चीजों की मांग की थी, जिन्हें कोट ने मान लिया है केज़िवाल को तिहार जेल में गीता, रामायन, हाउ प्राइम मिनिस्टर डेसाइड, ये तीन किताबे दी जाएंगी डायविटीज की बजह से उन्हें घर का बना खाना मिलेगा, जेल में अपना तकिया और गदा ले जानी की इजाज़त है कोट ने जेल प्रशासन को केज़िवाल के शुगर लेवल की निगरानी और शुगर लेवल कम होने पर ग्लुकोज, टॉफी, केला, मोहिया करानी को कहा है इसके अलावा चश्मा और धार्मिक लॉकेट पहननी की भी इजाज़त मिली है जिस जेल नमबर दो में केज़िवाल हैं उसमें 600 कहदी हैं जिसमें ज्यादतर सजाजाफता कहदी हैं इसलिए सुरक्षा कारणों के लिहाज से उन्हें यहां रखा गया है इसी तिहार की जेल नमबर एक में मनीज से सोधिया हैं जेल नमबर पांच में संजे सिंग बंध हैं जेल नमबर साथ में सतंदर जैन को रखा गया है और अब 14 दिन के लिए केजरिवाल का नया ठिकाना जेल नमबर दो है सोंबर को सुनवाई के दौरान एडी ने शिराब नीती घोटाले में बड़ा खुलासा किया जिससे आम आदमी पार्टी की मुश्किलें और बढ़ने वाली हैं कोट में एडी का पक्ष रखने वाले एएसजी राजू ने केजरिवाल का नाम लेकर बड़ा दावा किया उन्होंने बताया कि केजरिवाल ने कुश्टाच के दौरान आतिशी और सौरब भरदवाज का नाम लिया है केजरिवाल ने बताया है कि विजे नायर आतिशी और सौरब को रिपोर्ट कर रहे थे बड़ी बात ये है कि जब ये खुलासा हुआ तब आतिशी और सौरब कोर्ट में ही मौजूद थे इतना ही नहीं दोनों के साथ सुनिता केजरिवाल भी थी वहीं आमाद्मी पार्टी ने विजे नायर के बयान का हवाला देकर एडी के इस दावे पर सवाल खड़े कर दिये हैं के पास खुद है वो डेड़ साथ बात की उठा रहा है शराव नीती घोटाले में अर्विंद केज्रिवाल के जेल जाने के बाद स्यासी तूफान मचा हुआ है और स्वीच